अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे Paneer Tikka sandwich. सैंडविच बनाने के लिए हमने 250 ग्राम पनीर लिया है, इसे हम क्यूब्स में काट लेंगे। कटे हुए पनीर के पीसेस पर हम ऊपर से एक चुटकी काला नमक, एक चुटकी चाट मसाला पाउडर, एक चुटकी काली मिर्च पाउडर, एक चुटकी कुटी हुई लाल मिर्चें, एक चुटकी गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा हम इस पर नमक ऐड करेंगे और इन सबको अच्छे से मिलाकर रख देंगे। सबसे पहले हम ग्रीन चटनी तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने एक मुट्ठी हरा धनिया को जार में ऐड कर दिया है। साथ ही हम इसमें पाँच से छः हरी मिर्ची, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ भी ऐड कर देंगे और ऊपर से इस पर आधा छोटा चम्मच काला नमक ऐड कर देंगे और आधा छोटा चम्मच ही सादा नमक भी ऐड कर देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर सकते हो। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। चटनी हमारी बन चुकी है। हमने दो ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, इस पर हम ऊपर से सॉफ्ट बटर लगा देंगे। ये देखिए, बटर हम इस पर ज़्यादा नहीं लगाएँगे। बटर हमारे ब्रेड स्लाइस पर लग चुका है। अब हम इस पर ऊपर से जो हमने ग्रीन चटनी तैयार की है वो बटर के ऊपर से लगा देंगे। ग्रीन चटनी हमारे दोनों स्लाइस पर अच्छे से लग गई है। अब हम इस पर ऊपर से टोमेटो केचप भी दोनों स्लाइस पर लगा देंगे। दोनों ही चटनी हमने ब्रेड स्लाइस पर बहुत अच्छे से लगा दी है। ऊपर से हम इस पर जो हमने पनीर के क्यूब्स पर मसाला लगा के रखा था वो इस पर इस तरीके से रख देंगे। पनीर के क्यूब्स ना ही ज़्यादा बड़े होने चाहिए, ना ही ज़्यादा छोटे। हम इसे इस तरीके से चारों कोनों पर रख देंगे। हमें इसे इस तरीके से रखना है कि चार पीसेस में आसानी से कट जाएँ। पनीर क्यूब्स को इस पर लगाने के बाद हम इस पर कैप्सिकम इस तरीके से लगा देंगे। एक ही साइड पर लगाना है, दोनों साइड पर नहीं लगाना है। पहले हम एक साइड पर कैप्सिकम को लगा देंगे। कैप्सिकम हमारा लग चुका है। अब हम प्याज को लगाएँगे। प्याज हमारा जस्ट कैप्सिकम के बिल्कुल सामने की तरफ लगेगा। ये देखिए, हम ये इस तरीके से सब पर लगा देंगे। अनियन और कैप्सिकम हमने इस पर लगा दिया है। इस पर ऊपर से अब हम चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा ब्लैक पेपर, गरम मसाला पाउडर, चाट मसाला पाउडर भी इस पर अच्छे से डाल देंगे। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। इसे ऊपर से डालने से इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। अब हम इस पर ऊपर से अमूल की जो प्रोसेस चीज़ है इसको डाल देंगे। आप चाहो तो यहाँ पर मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हो। चीज़ आप अपने हिसाब से जितनी भी आपको पसंद हो वो डाल सकते हो। बस इस बात का ध्यान रहे कि जो पनीर के क्यूब्स हैं ये अच्छे से इससे कवर हो जाएं, ताकि ये जब मेल्ट हो तो बहुत ही अच्छा लगता है और इससे इसमें क्रीमीनेस भी बहुत अच्छी आती है।
चीज़ इस पर डालने के बाद हमने ये ऊपर से चीज़ का स्लाइस रखा है, आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। चीज़ स्लाइस इस पर डालने के बाद हमने इस पर ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा ऑर्गेनो डाला है। आप इसको स्किप भी कर सकते हो। आप चाहो तो इसे ओवन में भी बना सकते हो। हम यहाँ पर आपको इसे पैन में बनाना सिखाएँगे। सबसे पहले हमने एक पैन में थोड़ा सा बटर ऐड कर दिया है। बटर जब हमारा मेल्ट हो जाए तो हम इसमें जो हमने ब्रेड के स्लाइस को तैयार करके रखा है वो डाल देंगे और इसे अच्छे से कवर कर देंगे। इसे रखे हुए दस मिनट हो गए हैं। ये देखिए कितने अच्छे से मेल्ट हो गया और बन चुका है। Paneer Tikka Sandwich हमारा बनकर तैयार है। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए कितना शानदार लग रहा है। हमने इसे बाहर निकाल लिया है। अब हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे। लग रहा है ना बिल्कुल बाज़ार जैसा। आप इसे हमारे तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।